इस खबर के प्रायोजक हैं ग्रामोदय इंटरनेशनल कॉलेज मौरानीपुर, क्षेत्र का सर्वोत्तम शिक्षण संस्थान।
जहाँ पूरा विश्व चीन से फैले कोरोना वायरस की गिरफ्त में है, वहीं झांसी में भी कोरोना वायरस के संदिग्ध मरीज के आने से मेडिकल कॉलेज प्रशासन में हड़कंप की स्थिति है। फिलहाल मरीज का सैंपल जांच के लिए लखनऊ भेजा गया है। झांसी के मेडिकल कॉलेज में आए कोरोना वायरस के संदिग्ध मरीज को लेकर मेडिकल कॉलेज प्रशासन में हड़कंप मचा रहा। कोरोना वायरस के लिए गठित टीम के अध्यक्ष डॉक्टर नरेंद्र सिंह सेंगर ने बताया कि पहली नज़र में यह मामला कोरोना वायरस का लगा है। मरीज को लगातार खांसी, जुकाम, सिरदर्द तथा सांस लेने में तकलीफ की शिकायत थी। यह मरीज जयपुर तथा दिल्ली के पास किसी फैक्ट्री में काम करता था। दो दिन पूर्व यह फैक्ट्री से अपने घर पहुंचा और उसके एक डेढ़ घंटे के बाद उसे तेज खांसी, जुकाम तथा सांस लेने में तकलीफ होने लगी। इसके बाद उसने स्थानीय डॉक्टरों से इलाज कराया। उसकी स्थिति को देखते हुए डॉक्टरों ने उसे मेडिकल कॉलेज के लिए रेफर किया। कल शाम गंभीर हालत में मरीज को मेडिकल कॉलेज के इमरजेंसी वार्ड में लाया गया, जहां जूनियर डॉक्टरों ने उसकी हालत को देखकर तत्काल सीनियर चिकित्सकों को सूचना दी। सीनियर डॉक्टरों की टीम ने उसका परीक्षण किया तो वह कोरोना वायरस का संदिग्ध मरीज दिखाई दिया। उन्होंने बताया कि इस मरीज को आइसोलेशन वार्ड में रखा गया है। डॉक्टरों की एक टीम उसकी देखरेख के लिए गठित कर दी गई है और प्रत्येक डॉक्टर की चार-चार घंटे की ड्यूटी लगाई गई है। आज सुबह मरीज को सांस लेने में बहुत अधिक तकलीफ होने के कारण मरीज को वेंटिलेटर पर भी लाया गया था। मरीज के सैंपल ले लिए गए हैं और उन्हें लखनऊ भेज दिया गया है। आज शाम तक सैंपल लखनऊ पहुंच जाएंगे और कल तक सैंपल की रिपोर्ट भी आ जाएगी। उन्होंने बताया कि इस मरीज के आने के बाद मेडिकल कॉलेज में अतिरिक्त सतर्कता बढ़ाई गई है। खांसी, जुकाम आदि के लक्षणों के मरीजों के लिए अलग ओपीडी बना दी गई है। इसके अलावा इमरजेंसी वार्ड तथा ओपीडी में आने वाले मरीजों में शामिल खांसी जुकाम के मरीजों को तत्काल अलग ओपीडी में ले जाया जाएगा। इसके लिए वॉलंटियर्स हर जगह तैनात कर दिए गए हैं।
तो उसमें एक्चुअली ये हुआ था कि कल शाम को एक मरीज़ आया था यहाँ पर, जिसको सांस और खांसी, सांस खांसी सर में दर्द था, जुकाम था और जुकाम की सर सीवियरिटी बढ़ती जा रही थी। जब कोई इमरजेंसी में देखा गया तो वहाँ डॉक्टरों ने देखा इमरजेंसी में कि उसको संदिग्ध कोरोना वायरस लगा, क्योंकि जो सांस की जुकाम की बीमारी थी काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही, सांस लेने में दिक्कत हो रही थी, उसका ऑक्सीजन लेवल कम हो रहे थे। तो ये संदिग्ध मानते हुए तुरंत इमरजेंसी हटा के सारे प्रिकॉशंस लेते हुए <clears throat> इसको isolation ward super speciality block में उसके अंदर शिफ्ट किया गया और तुरंत एक आपातकालीन बैठक बुलाई गई, जिसमें मुख्य चिकित्सा अधीक्षक जो कोरोना वायरस की हम लोगों ने एक टीम बनाई है, जिसके सचिव को मुख्य चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर हरीश हैं, मैं अध्यक्ष हूँ डॉक्टर नरेंद्र सेंगर, डॉक्टर रामबाबू विभाग अध्यक्ष medicine, SIC doctor Mishra ji, Namrata Srivastava microbiology की हेड हैं, इनकी जिम्मेवारी है सैंपल कलेक्शन करना और उसको प्रॉपर जगह से लखनऊ भेजना। डॉक्टर मानवी अग्रवाल नोडल प्रभारी हैं। तो तुरंत टीम बुलाई गई और उसके लिए पूरी व्यवस्था की गई। आज फिर दोबारा मीटिंग करके एक हमने पॉलिसी बनाई है पॉलिसी के तहत ये तय किया गया है कि जितने भी खांसी जुकाम के मरीज आएंगे उनकी एक अलग ओपीडी कर दी गई है। तो हम कोशिश ये करेंगे कि जैसे ही ओपीडी में मरीज आए वहीं से पिकअप, जहाँ रजिस्ट्रेशन काउंटर वहीं से पिक कर लिया जाए। तो वहाँ पर दो हेल्प डेस्क बनाई गई हैं, एक जनरल ओपीडी काउंटर पर, एक इमरजेंसी काउंटर के पास, जो है जहाँ वॉलंटियर रहेंगे डिफरेंट डिफरेंट कलर के कपड़े पहन के जैसे अलग से चिन्हित हों और उन पर सूचना होगी। जैसे ही कोई खांसी जुकाम का मरीज आएगा तुरंत उसको ट्राइज में लेके पहले उसको वर्कअप किया जाएगा और फिर अकॉर्डिंगली उसका इलाज किया जाएगा। तो ये जो मरीज़ आया, ये मरीज़ साहब जयपुर और दिल्ली के बीच में कोई फैक्ट्री है, वहाँ काम करता है। दस तारीख को दिल्ली आया था अपने घर में, बचावली का रहने वाला है, बड़ा गांव के पास बचावली है। घर में, घर तक, घर में आने के बाद इसके एक डेढ़ घंटे के बाद उसको खांसी जुकाम चालू हुआ, उसकी सीवियरिटी बढ़ती गई बढ़ती गई। लोकल में डॉक्टरों ने देखा, जब इसकी सांस में ज़्यादा दिक्कत होने लगी तो इसको मेडिकल कॉलेज रेफ़र किया गया। अमूमन ये मेडिकल कॉलेज सीधा इमरजेंसी में पहुंचा। वहाँ तुरंत ही मेडिसिन डिपार्टमेंट के जो रेजिडेंट थे उन्होंने शक हुआ, सीनियर डॉक्टर को बुला के देखा गया और तुरंत उसको उठा के आइसोलेशन वार्ड में शिफ्ट कर दिया गया, जहाँ पर दो छः रेजिडेंट की टीम बनाई गई है, जहाँ चार चार घंटे की डॉक्टर वहाँ ड्यूटी दे रहे हैं। मरीज की सांस में तकलीफ और बढ़ गई थी, आज सुबह उसको वेंटिलेटर पर ले लिया गया है और उसका इलाज चल रहा है। कंडीशन अभी स्थिर है। कोरोना के लिए उसका सैंपल्स कलेक्ट करके सीएमओ साहब के द्वारा लखनऊ भेज दिए गए हैं। मेरे ख्याल से आज शाम तक सैंपल लखनऊ पहुंच जाएगा, कल तक उम्मीद है रिपोर्ट आ जाएगी। डॉक्टर जनरल मेडिकल एजुकेशन से बात हो गई है प्रोफेसर के के गुप्ता साहब से, उन्होंने निर्देश दिए कि इस पेशेंट को झांसी में रह के हम सारी सुविधाएं उपलब्ध कराएंगे, यहीं पे इसका इलाज किया जाए।
झांसी से Rahul Upadhyay के साथ Manish Ali की रिपोर्ट।
With moral values, the only institution with all latest facilities, computer lab, science lab, experienced teachers, air conditioned hostel with all facilities, the best educational institute in the area, the Gramodaya International College, Jhansi Road, Mauranipur.